नमस्कार दोस्तों, मैं जो लेकर आई हूँ एक और थोड़ा सा स्पेशल न्यूज़ है, क्योंकि इसमें antarjanpadiya transfer जिसका सबको बेसब्री से इंतज़ार रहता है उसकी एक न्यूज़ है। आपको जैसा पता होगा कि जो आकांक्षी ज़िले होते हैं, आकांक्षी ज़िले वे होते हैं जो अति पिछड़े ज़िले हैं, जिनमें से ट्रांसफ़र होना बहुत ही मुश्किल होता है। वहाँ के शिक्षकों के लिए एक थोड़ा सा गुड न्यूज़ कह सकते हैं, गुड न्यूज़ है, अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि जो वहाँ के जो अध्यापक हैं वहाँ उनको एक बड़ी राहत मिली है कि विशेष परिस्थितियों में उनके antarjanpadiya transfer की संभावनाएँ हैं कि अगर विशेष परिस्थितियाँ होंगी, जैसे कि कोई बीमारी है या कुछ और अन्य परिस्थिति है, तो वहाँ पर अंतर antarjanpadiya transfer वो शिक्षक ले सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कोर्ट ने कहा है कि जो Basic Shiksha परिषद में सहायक अध्यापक का पद होता है वो जिला स्तरीय कैडर का पद होता है, उसमें दूसरे ज़िले में मांग नहीं की जा सकती है स्थानांतरण की। लेकिन विशेष परिस्थितियाँ जो हैं, जैसे कि मेडिकल इमरजेंसी है, उसके केस में जो 2008 के रूल एट टू डी के अनुसार antarjanpadiya sthanantaran पर Basic Shiksha बोर्ड या निदेशक Basic Shiksha द्वारा विचार किया जा सकता है। तो इसके बाद कोर्ट ने फैसला दिया है कि आकांक्षी जिलों में कार्यरत अध्यापकों के antarjanpadiya sthanantaran का रास्ता साफ हो गया है। ठीक है, हुआ क्या था दोस्तों, जब 2019-20 के स्थानांतरण की जो नीति आई थी उसका जो शासनादेश था वो 15 दिसंबर 2020 को जारी किया गया था और उसमें ये प्रावधान था कि जो आकांक्षी जिले हैं जैसे सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच, सोनभद्र, चंदौली, फतेहपुर, चित्रकूट व बलरामपुर, इनमें जो कार्यरत है अध्यापक उनको अंतर्जनपदीय का लाभ नहीं दिया जाएगा, उनका antarjanpadiya sthanantaran transfer नहीं किया जाएगा। लेकिन फिर वहाँ पर याचिका डाली गई और शासनादेश को चुनौती दी गई कि ऐसा क्यों है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो तब उस कंडीशन में क्या हुआ था कि जो दिव्या गोस्वामी के केस में फैसला लिया गया था, कोर्ट ने कहा था कि मेडिकल इमरजेंसी की स्थिति में मीटर में भी antarjanpadiya sthanantaran की मांग की जा सकती है। दिव्या गोस्वामी के केस में यह फैसला सुनाया गया था उस टाइम पर। तो इसके बाद जब ये फैसला आ गया उसके बाद क्या हुआ कि वर्तमान में antarjanpadiya sthanantaran पर रोक लगाने की कोई नीति प्रभावी नहीं है। तो इस जो ये नियम आया है रूल एट टू डी के अनुसार आप विशेष परिस्थिति में antarjanpadiya transfer के लिए प्रार्थना पत्र बेसिक एजुकेशन बोर्ड, निदेशक बेसिक एजुकेशन उपरोक्त अवधि से पहले भी विचार कर सकते हैं और इसके लिए उन्हें काफ़ी मतलब राहत की समाचार दिया गया है कि उनका ट्रांसफ़र दूसरे ज़िलों में हो सकता है, जो कि बहुत ही मुश्किल था पहले, बट अब वो हो सकता है। तो मोर अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, मेरा टेलीग्राम चैनल है उसको अवश्य ज्वाइन करें। इसी नाम से है, EducationalFun नाम से टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन करें और अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उनको जल्दी से जल्दी प्राप्त करें। Thank you, bye.